अभी आप देख रहे हैं कि हम जहाँ पे स्टेशन पे ट्रेन में भी बैठे हैं और Sanjay Dutt जी का जो सुनील दत्त साहब का जो गांव है मंडोली, तो उसमें हम आपको अभी लेके जा रहे हैं। तो उससे पहले आप देखिए, ये आप हम जहाँ पहुँचे हैं yamunanagar jagadhri के अंदर जो मंडोली गांव है Sanjay Dutt साहब का, तो उसमें हम अभी आपको लेके चल रहे हैं। तो आप ये देख रहे हैं कि हम मंडोली की तरफ गांव में जा रहे हैं अभी। तो आप ये देख रहे हैं कि जो कितने पुराने टाइम की जो सड़कें हैं, ये जो रोड है आप देख रहे हैं। तो अभी हम थोड़ी देर में पहुंचने वाले हैं सुनील दत्त साहब का जो घर है, मंडोली जो गांव है। ये देखिए आप मंडोली का जो बोर्ड देख रहे हैं, कितना पुराना बोर्ड है ये। मंडोली गांव है, Sanjay Dutt साहब का गांव है। तो आज हम इस गांव में पहुंच गए हैं और ये गांव की आप गलियां देखिए, सड़कें। और तो मैं आपका अपना विक्की शिवानी और आप देख रहे हैं bollywood history. bollywood history में आपका स्वागत है। आज की जो वीडियो है बहुत ही रोमांचक और बहुत ही देखने लायक वीडियो है। आज हम पहुंचे हैं हरियाणा के yamunanagar के एक छोटे से गांव, जो yamunanagar में जो गांव पड़ता है मंडोली गांव। जी हाँ, मंडोली गांव जो सुनील दत्त साहब का जो पैतृक गांव है मंडोली गांव, उस गांव के अंदर हम पहुंचे हैं। और अभी मैं आपको वीडियो के माध्यम से जो मंडोली गांव में जो सुनील दत्त साहब ने जो पुरानी चीज़ें हैं, जो स्कूल है, मंदिर है जो बनवाए थे, तो अभी मैं आपको लेके चलता हूं और ये सारी चीज़ें मैं अभी आपको दिखाने वाला हूं। तो आप इस गांव में मतलब एक साइड में मंदिर है, सामने आप चर्च देख रहे हैं कि यीशु मसीह, ये जो मतलब क्रिश्चियन जिसको बोलते हैं कि, तो उनका ये चर्च है जो आप देख रहे हैं एक साइड में, और एक साइड में मंदिर है। तो अभी मैं आपको ये दिखा रहा हूँ कि आप देख रहे हैं वीडियो के अंदर जो ये बोर्ड है, आप देख रहे हैं कि गौरवपट जो बोर्ड है उस पर लिखा हुआ है कि गौरवपट ग्राम पंचायत मंडोली खंड jagadhri जिला yamunanagar. तो इसमें जो ये जो आप गौरवपट जो बोर्ड देख रहे हैं, इसमें प्रतिष्ठित व्यक्ति और जो डोनर है, जो गांव में जिनका सहयोग रहा है, योगदान रहा है, वो ये लोग हैं जिनका नाम लिखा हुआ है। तो पहले नंबर, दूसरा नंबर और तीसरा नंबर, चौथे नंबर पर आप देख रहे हैं कि जो चौथे नंबर पर जो लिखा हुआ है वो सुनील दत्त के मतलब जन्म, जो सुनील दत्त के जन्म ब्रिटिश राज्य में पंजाब राज्य के जो झेलम, पंजाब राज्य का जो झेलम है, जिला खुर्दा स्थित एक गांव, मतलब ये जो गांव है जो खुर्दा गांव है, अब तो ये पाकिस्तान में है, ये गांव पाकिस्तान में चला गया। तो मतलब बंटवारे के समय जो उससे पहले जो खुर्दा गांव में थे और फिर बाद में जब बंटवारा हुआ था तो जो Sanjay Dutt है, सुनील दत्त साहब हैं, वो उसके बाद ये मंडोली जो गांव है उसमें पहुंच गए थे। तो मतलब उन्होंने जो अपने मतलब कैरियर की जो Sanjay Dutt की जो शुरुआत थी, जो सुनील दत्त साहब की जो कैरियर की जो शुरुआत थी, वो 1955 में जो उन्होंने पहली फिल्म थी उनकी जो रेलवे स्टेशन, तो जब वो इस फिल्म इंडस्ट्री में जब सुनील दत्त साहब जब पहुंचे थे या उन्होंने अपना पहला जब कैरियर की शुरुआत की थी, कदम रखा था, तो वो 1955 में उनकी पहली फिल्म आई थी रेलवे स्टेशन।
तो उनकी पहली फिल्म थी। और 1957 उनकी जो 1957 की जो फिल्म थी वो थी मदर इंडिया। आप सामने बोर्ड पे देख रहे हैं कि इस पे लिखा हुआ है कि 1957 की जो मदर इंडिया फिल्म है वो उनकी दूसरी फिल्म थी। तो ये मैंने आपको दिखाया था, बताया था कि जो मंडोली गांव है, ये जो आप मैंने मंदिर दिखाया, जो सुनील दत्त साहब ने जो मंदिर बनवाया था, ये आप मेरे पीछे देख रहे हैं। और ये जो यहाँ ये पीपल का पेड़ है और पीछे ये जस्ट मंदिर है, मंदिर का जो गेट है मैं आपको दिखा रहा हूँ इस वीडियो के अंदर। और जो शिवलिंग का जो मंदिर है और श्री कृष्ण भगवान का जो मंदिर है वो सुनील दत्त साहब ने बनवाया था इस गांव के अंदर। तो आप ये पीछे मेरे मंदिर भी देख रहे हैं। और बताया कि जो मंडोली गांव का जो मंदिर है, जो शिव जी का मंदिर है, जो शिवलिंग जो स्थापित किया गया था सुनील दत्त साहब ने जो किया था, तो उस मंदिर के मंडोली गांव का जो मंदिर में बैठे हैं और पंडित जी हमारे बैठे हैं, तो उनसे भी आप पूछेंगे कि ये मतलब ये जो गांव है और सुनील दत्त साहब ने ये मंदिर कितने साल पहले बनवाया था, तो कौन कौन यहाँ पर मतलब पहले होते थे गांव के अंदर, तो पूछेंगे। तो सबसे पहले तो नमस्कार पंडित।
नमस्कार जी, नमस्कार।
ये मतलब कौन सा गांव है?
ये मंडोली गांव है।
मंडोली गांव है। जो ये मतलब बताया कि yamunanagar के अंदर जो Mandoli haryana में ही पड़ता है।
हाँ हाँ, हरियाणा में।
तो मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि ये मंदिर जो किसने बनवाया था?
ये सुनील दत्त साहब ने बनवाया था और इसके अंदर पहले हमारे पिताजी रहते थे और वहाँ उस समय जब,
जी नहीं, अच्छा, आपसे पहले आपके पिताजी मंदिर में रहते थे।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी,
अच्छा, तो आपने देखा है सुनील दत्त साहब को?
मैं उस वक्त बाल्यावस्था में था, बचपन में, काफ़ी वर्षों की बात होगी।
अच्छा, तो वैसे तो चलो आप पंडित जी हैं आप, लेकिन मंदिर में बैठे हैं तो आप और इस मतलब फिल्में तो देखी होंगी आपने सुनील साहब की बचपन में।
सुनील दत्त की बाल्यावस्था में हमने फिल्में देखी हैं, लेकिन अब तो हमारा काम जो है ना पूजा पाठ का, हमारा ध्यान भगवान के चरणों में लगा रहता है और फिल्मों के वगैरह में तो हमारा ध्यान रहता नहीं है।
तो सुनील दत्त साहब मंदिर में आए हैं कभी?
हाँ हाँ, जब वो हम बाल्यावस्था में थे तो उस वक्त वो आया करते, तो मंदिर में काफ़ी भीड़ होती थी, काफ़ी लोग इकट्ठे हो जाते थे। तो साल में कभी कभार वो एक बार ज़रूर आते थे।
अच्छा, तो और उनके जो सुनील दत्त साहब के जो बेटे हैं Sanjay Dutt, उनको भी देखा है आपने कभी?
वो जैसे वो हमारे सामने यहाँ कभी नहीं आए।
उनको तो नहीं देखा हुआ? अच्छा, हाँ, क्योंकि जैसे कि और भी लोगों ने बताया कि 25-30 साल हो गए गांव में आए नहीं।
हाँ।
तो सुनील दत्त साहब मतलब वैसे कोई रिश्ते में आपके कुछ लगते थे कि या नहीं?
नहीं, रिश्ते में कुछ नहीं लगते थे, लेकिन उन्होंने ये मंदिर बनवाया था।
अच्छा,
वो यहाँ साल में एक बार आते रहते थे और उसके बाद उनके बेटे को नहीं देखा यहाँ।
और भीड़ भाड़ मतलब खूब होती थी क्या गांव के अंदर?
काफ़ी गांव में काफ़ी भीड़ होती थी और जो आसपास के जो क्षेत्र के लोग थे वो काफ़ी यहाँ जमा होते थे, आते थे। अच्छे खूब मान सम्मान के साथ सबका आदर भाव किया जाता था। सुनील साहब जो है ना बहुत ही सबका मान सम्मान भी रखते थे वो, सबसे प्यार और प्रेम से सबसे बातें भी करते थे, बैठते थे, आते भी थे। लेकिन अब उनके बेटे हैं ना, वो यहाँ कोई नहीं आ रहा है।
तो जैसे कि मंदिर में जो सुनील दत्त साहब ने जो बनवाया था, पंडित जी ने जो सारी चीज़ें बताई हैं कि उन्होंने भी बाल्यावस्था में जब ये छोटे होते थे तो इनके पिताजी यहाँ मंदिर में बैठते थे, तो इन्होंने छोटे थे तब इन्होंने सुनील दत्त साहब को देखा हुआ है, इनके फादर साहब ने अच्छे से देखा, इन्होंने नहीं देखा। तो ये जो गाँव के जो पंडित जी हैं, इन्होंने हमसे बात की। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, धन्यवाद।
तो अभी मैं इस समय भी पहुंचे हैं एक गली के अंदर, तो यहाँ अंकल जी बैठे हैं, उनसे अभी आपकी बात करवाएंगे। तो मतलब पूछना चाह रहे हैं कि अंकल जी, Sanjay Dutt मतलब सुनील दत्त साहब थे, वो गांव में मतलब आते थे तो पहले कुछ भीड़ भाड़ रश होता था क्या, और कितना मतलब यहाँ पर लोग इकट्ठा हो जाते थे?
भी पैर धरने की जगह नहीं होती।
हाँ, अच्छा, बगल के गांव के भी लोग आ जाते होंगे चारों तरफ के लोग।
दूसरे कॉलेजों के लड़के, कॉलेज के लड़कों को ज्यादा क्रेज होता है ना मिलने का, सारे कॉलेज बंद हो जाते थे, सब
हाँ, क्रेज होता है कि हाँ। ओ भाई।
रास्ते बंद होते थे। वो घोड़ा पुलिस वाले फिर रास्ता खोलते थे, हटो भाई हटो, कोई डंडे ले ले।
हाँ।
तो मैंने बताया कि वीडियो में हम जिस गांव के अंदर पहुंचे हैं, मंडोली गांव के, तो कुछ लोग हैं यहाँ पे मौजूद हैं जो बैठे हैं सामने वीडियो में आप देख रहे हैं, उनसे भी बातचीत करेंगे अभी कि गांव के पूछेंगे कि Sanjay Dutt साहब के बारे में। हाँ, तो सबसे पहले तो नमस्कार जी।
हाँ नमस्कार जी।
तो आज ये मतलब जिस गांव में हम पहुंचे हैं, कौन सा गांव है एक बार जरा बताओ।
ये मंडोली गांव है जी।
अच्छा, मंडोली गांव, ये कहाँ पड़ता है? ये मंडोली
ये yamunanagar डिस्ट्रिक्ट में है जी, हरियाणा में।
हरियाणा के अंदर yamunanagar के अंदर जो गांव पड़ता है मंडोली, उस गांव में हम पहुंचे हैं जैसे कि इन्होंने बताया। तो सुनील दत्त जो साहब थे, आपने देखा है उनको?
हमने आज से काफी साल पहले देखा था जी, बचपन में उनको।
अच्छा, बचपन में देखा था। तो बचपन में देखा, मतलब रिश्ते में क्या लगते हैं आपके?
वो हमारे चाचा लगते हैं जी रिश्ते में।
अच्छा, चाचा जी लगते हैं आपके। तो जैसे कि इन्होंने बताया कि जो सुनील दत्त साहब हैं वो इनके रिश्ते में चाचा जी लगते हैं। और गांव में मतलब उनके क्या क्या काम करवाया उन्होंने?
गांव में पहले वो धार्मिक कामों में अच्छा रुचि लेते थे, मंदिर वगैरह है और अन्य गांव के जो सामाजिक है, स्कूल में काफी योगदान दिया उन्होंने।
अच्छा, तो Sanjay Dutt साहब जब इस गांव के अंदर, सुनील दत्त साहब जो गांव में जब आते थे तो कैसे होता था, भीड़ भाड़ ऐसा कोई लगती थी क्या?
उस टाइम में तो बहुत अच्छा वो था, लेकिन अभी उनका ऐसा कुछ नहीं है अभी।
हाँ, अभी तो सुनील दत्त साहब को गुजरे हुए काफी टाइम हो गया। और Sanjay Dutt आते हैं इस गांव में?
लेकिन अभी नहीं आ रही जी,
Sanjay Dutt जी नहीं देखा आपने संजय दत्त?
नहीं आए।
कितना टाइम हो गया आपने उनको नहीं देखे हुए?
कम से कम 20-30 साल से इधर नहीं वो।
अच्छा, Sanjay Dutt जी मतलब काफी टाइम हो गया, 20-25 साल हो गए आपने उनको देखा नहीं है।
नहीं, अभी नहीं आ रही।
हाँ, तो आपने जैसे कि बताया कि गांव के लोगों ने जो बताया कि जो सुनील दत्त जो साहब थे वो यहाँ पर गांव में आते थे और उन्होंने धार्मिक जो कार्य वो भी किए हैं, मंदिर भी बनवाए हैं, स्कूल भी बनवाए हैं। और जो Sanjay Dutt जी थे उनको उन्होंने देखा नहीं है क्योंकि वो तो इस गांव के अंदर आते नहीं है। और सुनील दत्त के बारे में जो उन्होंने बताया कि रिश्ते में इनके चाचा जी लगते हैं, इन्होंने देखा है बचपन में, उनकी जो पुरानी यादें हैं वो गाँव से जुड़ी हुई हैं। तो बहुत आपने उनकी फिल्में देखी हैं?
मैंने बहुत फिल्में देखी थी पहले, बहुत उनके फिल्मों में बहुत अच्छा वो सिस्टम था, और पब्लिक भी।
नहीं, हाँ, जो गांव का जो बोर्ड है वो मैंने जो गौरव पट जो बोर्ड है वो दिखाया अभी वीडियो के अंदर, तो उसमें भी बहुत सी फिल्मों के नाम लिखे हैं, वो आपने बोर्ड भी देखा होगा ना गांव का जो बोर्ड है।
हाँ। हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल जी, सब कुछ देखा है जी, सब कुछ देखा है। हाँ हाँ हाँ।
हाँ, तो जैसे कि इन्होंने बताया कि जो वीडियो के अंदर जो बोर्ड मैंने जो अभी दिखाया आपको, उसमें जो फिल्मों के नाम है उसमें लिखा हुआ था कि जो उनकी पहली फिल्म रेलवे स्टेशन, फिर मदर इंडिया जो फिल्म लिखी है वो गौरव पट है जो मंडोली गांव का उसमें लिखा हुआ है। तो आगे चलिए नेक्स्ट आपको अभी धीरे धीरे और भी दिखाते हैं गांव की जो और भी रोमांचक जो कहानियां हैं मंडोली गांव की। आइए चलिए, तो मैं भी आपको धीरे धीरे गलियों के अंदर आपको लेके चलता हूँ। आप सामने जो इधर मैं आपको जो लेके जाऊंगा, अभी आप देख रहे हैं कि जो Sanjay Dutt साहब का जो घर है वो मैं आपको अभी दिखाऊंगा इन गलियों के अंदर। ये जो हम जिन गलियों में जा रहे हैं वो सिर्फ ये घर जो Sanjay Dutt के गांव की तरफ जाता है, ये घर सुनील दत्त साहब यानी कि उनके बेटे जो Sanjay Dutt, अब तो उनका ही हो गया है ये सुनील दत्त साहब का ही मतलब जो घर था अब तो Sanjay Dutt का ही है, क्योंकि वो तो डेथ हो गई है उनकी तो सुनील दत्त साहब की। तो पीछे जो गलियां हैं मैं आपको दिखाऊंगा कि जो उनका जो घर है, जो पुराना घर है, वो सुनील दत्त साहब का पुराना घर आप मेरे पीछे आप देख रहे हैं और वीडियो में अभी आप देख भी रहे हैं। ये मैं आपको लेके चल रहा हूँ। आप देखो अभी दिखाता हूँ मैं आपको अंदर का जो घर है Sanjay Dutt साहब का, जो मैं आपको गली में अब लेके चल रहा हूँ। तो सुनील दत्त साहब का ये जो आप बिल्कुल सामने जो घर देख रहे हैं, ये सुनील दत्त साहब का जो घर है, ये गाड़ी खड़ी है, जो गाड़ी के जो सामने जो आपको जो सामने जो गेट दिख रहा है ये सुनील दत्त साहब का घर है। और मैं अभी आपको थोड़ा सा और आगे भी ले जाके आपको दिखाऊंगा वीडियो के अंदर। तो सुनील दत्त साहब के बारे में जैसे बताया और गांव के लोगों ने भी बताया कि मतलब गांव में कैसे रहे हैं और कब आए थे, कब उन्होंने, और उन्होंने स्कूल भी बनवाया है, तो स्कूल भी मैं आपको दिखाऊंगा। अब तो जो कि बहुत पुराना खंडर हो चुका है जो स्कूल, अभी मैं दिखाऊंगा। ये जो सामने जो गेट है आप देख रहे हैं, ये सुनील दत्त साहब का जो मंडोली गांव के अंदर जो ये घर है ये है। आप इस पर देख रहे हैं लिख भी रखा कि सोमदत्त, ये जो सोमदत्त है ये उनके ही नाम से दत्त है, जो सुनील जी उनके नाम से ही पड़ा हुआ है इनका नाम। तो ये आप सामने मेरे देख रहे हैं कि जो यही वो घर है सुनील दत्त साहब का।
मैं अपने मुँह से अपनी जुबानी कही थी कि मैं जब छोटा था तो अपने पिताजी के साथ जाया करता था।
और अगर इस वीडियो हमारी ज़्यादा से ज़्यादा पहुंचती है तो Sanjay Dutt साहब को एक बार ज़रूर कहूँगा कि अपने एक बार गांव में, सुनील दत्त साहब तो रहे नहीं, तो एक बार जैसे Sanjay Dutt जी अगर देखें तो इस वीडियो को और अपने गांव के अंदर एक बार आए। गांव के लोग उतना ही आपसे आज प्यार करते हैं जैसे कि उन गांव के लोगों ने बताया।